दोस्तों, आज मैं आपके साथ दो बहुत इफेक्टिव घरिल उपाय शेयर करने वाला हूँ, जिसका स्तमाल करके आप अपने मन मुताबिक वजन को कम कर सकते हो। यह रेमेडी आपके डाइशन को ठीक करेगी, आपके मेटाबॉलिजम को बढ़ाएगी, शुरीड में ताकत की कमी नहीं होने देगी, साथ इसकीन हेल्दी रहेगी और इसके लावा भी आप बहुत सारी बिमारियों से बचे रहेंगे। यहाँ पर मैं आपको दो रेमेडी बताऊंगा, जैसे आप इस गर्मी के मौसम में बड़ी ही आसानी से फॉलो कर सकते हो। और अपना बढ़ा हुआ वजन, मोटी कमर, जांगो की चर्वी, हात और गले की फैट और निकले पेट को कम कर सकते हो। तो आएए जानते इस करने के अलावा, यह बीज शेर की गर्मी को कम करने, ब्लड सुकर लेवल को कंट्रोल करने, कबज और सूजन, यानि कि स्वैलिंग को दूर करने में भी मदद करते हैं। सबजा बीज आपके स्कीन और बालों के लिए भी बहुत अच्छे माने जाते हैं। इसमें ओमेका द 37 बीज में अलफानलेलिक एसिड पहाँ जाता है, जो बीज में मौजूद ओमेगा 3 फैटी एसिड से आता है। यह एसिड शुरीर में फैट को जलाने वाले मेटाबोलिक रेट को बढ़ाते हैं, जिससे मोटापा कम करने में हल्फ मिलती है। वाइटीमिन A, B complex से साथ साथ कैशियम, फास्फोरस, बैगनिशियम और आरन से भरपूर सबजा सेट्स ओरॉरल हेल्थ के लिए बेनिफिशल है। इसलिए ऐसे सुपर फूड माना जाता है। तो इसके लिए क्या करना आपको दो चम्मच इन बीजों को एक गलास पाने में भीगो देना है। 12 से 15 मिनट क के लिए चीनी का इस्तमाल यहां पर नहीं करना है। आप हनी यानि की शहद एक स्पुन ले सकते हैं। चीनी शरीर को नुकसान करता है, हड़ी को कमजोर करता है और शरीर में मोटा आपा भी बढ़ाता है। दूसरे तरीके में आप दही या फिर मठे के साथ ले सकते हैं। लसी बना कर या फिर आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। आप अगर नमकी लसी यानि की बटर मिल्क बना रहे हो तो काला नमक या सिंधा नमक का यूज कीजे। इसमें आपको सफेद नमक का इस्तमाल नहीं करना है। और इसमें आप भूना हुआ जीरा भी आदा चमच एड़ कर सकते हैं। ये और भी पाउरफूल हो जाएका। इसका सेवन आपको दोपर के खाना खाने के आदे घंटे पहले करना है। और दीन में दो बार भी इसे लिया जा सकता है। इसे लेने का कोई भी नुकसान नहीं होता। क्योंकि इसकी तासिर ठंडी होती है तो इस गर्मी सुने दे। अब आपको क्या करना है इस पेश्ट को एक बाल में निकाल लें। आप इसे कांच के बाल में ढखकर फ्रीज में श्टूर करके रख सकते हैं। ये आपका दस दिन के लिए तयार हो जाएगा। बार बार आपको बनाने की जुरत नहीं है। अब यहां पर लें की सकते हैं। और अगर आप शुगर पेशिंट हैं शुरी में शुगर लेवल बढ़ा हुआ है तो यहां पर शहत का इस्तमाल नहीं करना है। इसका सेवन आपको सुबह सुबह खाली पेट बासी मुह करना है यानि कि बैगर ब्रश किये बैगर गुला किये और इस पाने को आपको सिब सिब करके पी जाना है। इससे हमारी मुव में जो लार होगी वह भी हमारी पेट में जाएगी और बहुत ही इफक्ट करेगी। दोस्तों एक बात का ध्यान रखें अगर आपकी बाड़ी एसिड है पेट में एसिड ज्यादा बनता हो तो यहां पर खाली पेट इस रेमिडी को फॉलो नहीं करना है। अगर आपके पेट में ज्यादा बनता है खटी डगारे आती हैं वोमिटिंग जैसा फिल होता है तो आप सुबह नास्ता करने के बाद इस तरह से इस ट्रिंक का सेवन कर सकते हैं। इस बात का जरू ध्यान रखेगा। इस लेने के ए इत्रम नीमू पानी शरीर में मेटाबोलिजम को बढ़ाता है और फैट को तेजी से रेडियूस करता है जिससे बढ़ी वी वजन से छुटकारा मिलता है। नीमू में मौझूद पॉलिफेनल्स बढ़ते मोटापे को कंट्रोल करते हैं। शरीर में एक्ष्टा फैट के जम स्कीन में निखार आता है। स्कीन केर में हाइड्रेशन का बहुत बड़ा रूल होता है। इसके लावा नीमू में मौझूद वैटेमिन सी और पोटेशियम इम्मूनिटी को बढ़ाने का काम करता है। खाली पेट नीमू पानी लेने से निट्रेशन का अब्जॉप्शन और भी बहतर धंग से होता है। आपको नीमू पानी को इस तरह से 21 दिनों तक लगतार फॉलो करना है। अगर आप चाहते हैं कि आपका वजन तेजी से कम हो तो आप पूरे दिन में मीठी चीजें खाना बंद कर देजे। अपनी लाइफ से चीनी शक्कर बिलकुल बाहर कर फैट भी नहीं बढ़ाएगा बलकि गुड जो होता है दोस्तों ये खाने को डाडिश करने में हल्फ करता है। या फिर गुड की जगा आप एक खजूर भी खा सकते हो। ध्यान रखीगा गर्मी का मौसम है तो यहाँ पर आपको क्वानिटी बहुती कम इस्तमाल में लाना करने में बहुत ही मदद करता है या फिर आप सुर्य नमस्कार कर सकते हैं योग एक्सराइज जरूर आप अपने लाइस्टाल में आट कीज़े इससे आपका वजन बहुत तेजी से रिडीज होगा आपको अपना मन चाहां शरी मिलेगा मन चाहां वजन मिलेगा आशागरद दोस्तों आपको वीडियो यह जानकारी अच्छी लेगी होगी वीडियो को शेयर किजेगा और अब तक आपने रुद्र होम रेमेडिज को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज गोस्तों सब्सक्राइब कर लेजिए बैला कर प्रेस कर और नोटिफिकेशन आउन कर दि वीडियो में एक नई जानकारी सथ फिर से हाज ही रोता हूं दोस्तों तब तक अपना ख्याल लखिए खुश रहिए